हेलो दोस्तो वेलकम तू बाइं वीडियो तो दोस्तो आज मैं अब लोगों से बात करने वाला हूँ एक नय मॉबाइल के बारे में जो कि है और 9 x प्रो जी हां दोस्तो यह जो मॉबाइल है यह रिसेनली लॉंच हो गया है और इसमें क्या-क्या स्पेसिफिकेशन है क्या बैटर है क्या क्या मेरा है क्या इसका प्राइस होगा सब कुछ में बता हूंगा आपको इसे वीडियो में तो इस वीडियो को पुड़ा एंड तक देखना मत भूलिए और दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो नीचे जो में दिया हुए जाके जिल्द से आप मुझे फॉलोग कर सकते हो तो नमस्कार दोस्तों मेरे नहीं जैदेप और आप लोग देख रहें बेस्ट मजाया तो तो दोस्तों यह जो और 9x प्रो है यह रिसली लांच हो गया है और बहुत सारे स्प्रेसिफिकेशन के साथ आता है है तो चलिए ध्यान देता है एदर कैसा श्प्रेसिफिकेशन मतलब कि क्या है स्प्रेसिफिफिकेशन तो चलिए देख ले Himself तो दोस्तों सबसे पहरे बात करते हैं इसके लूक्स और डिजाइन के बारे आप में तो इसमें बहुती काफी यूनिक्स आपको स्पेशल लू यह आता है यह आता है दो कलर एक्हांट के साथ जहांने, पर आपको फैंटम परफॉल और मिड्नाइट ब्लैक का देखने alien को मिलता है दोलर विरिए दिए दो 스alts और डियकर बात करते हैं मिलाएं जो कि है 202 ग्राम जी हां तो दोस्तों अगर बात करतें इसके डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तों इसमें आपको 6.5 लाइन इंज का पैनोरमा फूल व्यू डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है साधी-साधी इसके पिक्सल डिंसिटी है वो है 391 PPI पिक्सल डिंसिटी जी हां दोस्तों और इसमें आपको 92% स्कीन डू बॉडी रेशियो देखने को मिल जाता है साधी-साधी इसमें आपको ब्लू लाइट फिल्टर भी आपको देखने को मिलता है और इसका जो एस्पेक्ट रेशियो है वह है 20 टू 9 दोस्तों अगर बात करतें इसके प्रोस्टेसर के बारे में तो और दोस्तों अगर बात करतें इसके मतलब की स्टोरीच और रेम इरिंट के बारे में तो दोस्तों इसमें आपको 6GB का LPDDR4X का RAM सपोर्ट देखने को मिलता है साथी-समें आपको 256GB का इसका स्टोरीच वेरियर देखने को मिलता है जो की आता है स्टोरीच टाइप 2.1 के 4000 mAh का बैटरी देखने को मिल जाता है तो दोस्तों इसके अगर के बारे में बात करतें तो दोस्तों इसमें आपको triple rear camera देखने को मिलता है जहां पर आपको 48MP का primal sensor आपको देखने को मिलता है जो आता है aperture f1.8 के साथ और इसका दूसरा चुलेंज है वो है 8MP का super ultra wide angle जो की 120 degree तक इसका field of view है साथे साथ इसमें आपको 2 Megawissile का dead sensor भी देखने को मिलता है जो आता है aperture f2.4 के साथ जी हां दोस्तों इसमें आपको AI s night mood का आपको support देखने को मिलता है साथ चाहत इसमें आपको AI स्टीवी का मून भी दोस्तों गर इसके phone camera के बाड़े में बात करते है तो दोस्तों इसमें आपको 16 Megawissile का phone selfie camera आपको देखनें को मिलता है जो की ایک pop-up selfie camera है वह आपको देखने को मिलता है दोस्तों अगर बात करते इसके अधर स्वीचर्स के बाड़े में तो दोस्तों इसमें आपको AI signal enhancer आपको इसमें support देखने हों मिल जाएगा साथ इसमें आपको 9.1 surround sound का भी support देखने को मिलता है 3.5 mm jack का support तो ही तो यह सब features इसमें आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों अगर बात करते हैं प्राइस के बाड़े में देखने को मिलता है लेकिन अगर इसको आप अगले वीडियो में तब तक लिए खुछ रहिए और healthy रहिए अगले के बाराब कर दिए